कौन है ये किसकी है ये आवाज जो हर वक्त कोल करते ही सबसे पहले हमें जागरुकता के बारे में बताती है आखिरकार वो लड़की मिल ही गई जिसकी आवाज को पूरा भारत जो है ढून रहा है जिसकी च्छान भी चल दी है कि जब भी किसी को कोल करते हैं तो कौन है या यार किसकी है ये इतनी मिठी आवाज जो हमें कोलर टून पर सुनाई देती है तो दोस्तों सुनते हैं करोना महामारी से इस वग जूचने के लिए कुछ सावधानिया बरतनी जरूरी है अपने मूपे फेस मास्क हमेशा लगाते रखिये जब आप घर से बाहर जाएं सोशल डिस्टिंसिंग को मेंटेन करना बहुत जरूरी है अपने हाथ लगातार सावधान से धोते रहिए और अगर सावधान और पानी ना मिले तो अलकोहल बेस पैनिटाइजर का उप्योग कीजिए सुरक्षित रहिए सजग रहिए तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ ये डेली से जसलीन भला है जिसने कोविड-19 के लिए अपनी आवाज दी है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ ये एक वोईस ओवर आर्टिस्ट है दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ जसलीन भला ने अपने करियर की शुरुआज जो की खेल पत्रकार से शुरू की परन्तु बाद में उन्होंने अपना फिल चैंज करकर वोईस ओवर आर्टिस्ट में अपना कदम रखा और तकरीबन इस लाइन में वो दस साल से काम कर रहे हैं आपने कोविड-19 की ही उनके वोईस पे गोर के आपरन्तु दोस्तों में आपको ये भी बताना चाहता हूं कि इसके अलावा भी उन्होंने बहुत सी एड़र्टीजमेंट में आउंट दिये अपने आवाज दी है तो आएए एक नजर उन एड़र्टीजमेंट पर डालते हैं जिसमें जसलीन भला ने अपनी आवाज को दिया है तो दोस्तों ये थी जसलीन भला और उनकी आवाज में रिकोडिंग की गई कोवीड नाइनटीन की कॉलर ट्यून जिसने लोगों को कोवीड नाइनटीन यानि कोरोना वाइरस से सजग रहने जागू रहने की मैसिज दिया और लोग भी इससे बहुत परेशान हुए परन्तु अच्छे काम में अगर थोड़ा परेशान होना पड़े तो चलेगा दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करिए लाइक करिए शेर कीजिए और जो भी आपकी राय हो मेरे कमेंट बोक्स में जरूर दीजिए धन्यवाद